बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे YouTube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं StudentsMedia YouTube channel. Bihar विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर 21 से 24 के पार्ट 3 के छात्र छात्राएं, उम्मीद है आप लोग अपनी तैयारी में लगे होंगे। part 3 admit card से संबंधित नोटिफिकेशन तमाम स्टूडेंट आज के अखबार में दे दिया गया है। और जो आपका एडमिट कार्ड है, देखिए एडमिट कार्ड बिहार विश्वविद्यालय PDF format में आपके संबंधित कॉलेज जहां पर आपका एडमिशन होता है वहां पर भेज देती है। स्नातक हो या पीजी हो या बीएड हो, लगभग ऐसे ही होता है तमाम स्टूडेंट। उसके बाद से छात्र छात्राओं को संबंधित कॉलेज में जा करके अपना एडमिट कार्ड रिसीव करना होता है। तो एडमिट कार्ड के बारे में जानकारी शेयर किया गया अखबारों के माध्यम से, हम आपको बताएंगे किस दिन से आपको एडमिट कार्ड मिलेगा और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने हैं ताकि आप कॉलेज से रिटर्न ना आए, एडमिट कार्ड लेकर के ही आप कॉलेज से रिटर्न आए, आप अंतिम क्षण तक बने रहे। लेकिन उससे पहले वैसे छात्र छात्रा जिन्होंने अभी तक के BVI question part 3 exam के लिए नहीं लिया है, नंबर दिया गया है, व्हाट्सएप करके अपने ऑनर्स सब्जेक्ट का नाम बता करके कुछ मेंटेनेंस चार्ज पे करके आप बीबीआई क्वेश्चन ले लें। ध्यान है, बीबीआई क्वेश्चन में ओनली सिलेक्टेड क्वेश्चन आता है, आंसर आपको गेस्ट पेपर से या ऑनलाइन पढ़ना होगा। 70 से 80% बीबीआई क्वेश्चन से लगभग हर साल स्नातक वाला एग्जाम में आ जाता है। 20 अगस्त तक ही बीबीआई क्वेश्चन दिया जाएगा। उसके बाद से चूंकि 23 से आपका एग्जाम है तो एग्जाम में भी थोड़ा वक्त देना पड़ता है, तो एग्जाम में फिर बिजी हो जाएंगे, तो 20 के बाद से जो कि बीबीआई क्वेश्चन देना बंद कर दिया जाएगा। तो जो लोग भी अभी नहीं लिए हैं वो 20 अगस्त तक ले लें। आप चलिए तमाम स्टूडेंट एडमिट कार्ड से संबंधित आज के प्रभात खबर ने भी रिपोर्ट की है और तमाम स्टूडेंट आप देख पा रहे हैं ये दैनिक जागरण ने भी रिपोर्ट की है। हालांकि आज जो है कि कल भी कॉलेज में समझिए तो छुट्टी ही था, सैटरडे था, हाफ था। उससे पहले फ्राइडे को तमाम स्टूडेंट 15 अगस्त था और आज तमाम स्टूडेंट संडे है और कल जो मंडे है रक्षाबंधन है। इसी कारण से 19 तारीख तक विश्वविद्यालय और कॉलेज पूर्णतः छुट्टी पर है, किसी भी प्रकार का कामकाज नहीं होगा। इसलिए आप लोग जो कि 19 तारीख तक अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी में किसी भी काम से संबंधित आप लोग न जाएंगे। ध्यान रहे, आप देख पा रहे हैं 20 तारीख से एडमिट कार्ड आपके संबंधित कॉलेज में दिया जाएगा। यदि आपका कॉलेज नजदीक में है तो 20 तारीख को जाकर के आप लोग ले लीजिएगा, नहीं तो 21 को जाइएगा। क्योंकि देखिए अभी एडमिट कार्ड जारी हुआ कल, कॉलेज में छुट्टी चल रहा है और कॉलेज का काम होता है कि आपका एडमिट कार्ड प्रिंट करे, प्रिंट करने के बाद एक बार सही करके उसको रखे, उसके बाद से आप जाएं तो फिर एडमिट कार्ड रिसीव करें। ऐसे में होता क्या है कि पहला दिन मालूम चलता है कि कॉलेज में एडमिट कार्ड बटिए नहीं रहा है या शाम में बटा या अभी प्रिंट हो रहा है। कुछ कॉलेज है जो कॉलेज के आसपास जो साइबर कैफे वाला होता है उसको दे देती है कि भाई आप निकाल करके दे दो। तो आप नजदीक के हैं तो 20 तारीख को जाइएगा, यानी आपका घर कॉलेज से नजदीक है तो, नहीं तो आप 21 तारीख को जा करके ले सकते हैं।
22 तारीख को जाकर के ले सकते हैं। यदि आपका एग्जाम 24 से शुरू है तो आप चाहें तो 23 तारीख को भी जाकर के आप लोग एडमिट कार्ड कलेक्ट कर सकते हैं। ध्यान रहे, एडमिट कार्ड लेने के लिए आपको पार्ट 2 वाला एडमिट कार्ड लेकर के जाइएगा पार्ट 3 का एडमिट कार्ड रिसीव करने के लिए। देखिए, बहुत सारे कॉलेज में होता है कि जो आपने पार्ट 3 का परीक्षा फॉर्म भरा है तो एक रसीद मिला होगा, तो वो रसीद देख करके ही एडमिट कार्ड दे देती है। कुछ कॉलेज कहती है कि नहीं, पार्ट 2 वाला एडमिट कार्ड दिखाओ तब हम पार्ट 3 का देंगे। तो इससे अच्छा है कि हम रसीद वो लेकर के जाएं और हम पार्ट 2 वाला एडमिट कार्ड भी लेकर के जाएं और एक पासपोर्ट साइज फोटो भी ले लीजिएगा। कई बार ऐसा देखा जाता है कि एडमिट कार्ड पर यहाँ पर जो है कि फोटो कुछ स्टूडेंट का गायब रहता है। तो यदि देखिए एग्जामिनेशन फॉर्म है, एडमिट कार्ड नहीं है, यहाँ पर मैं उदाहरण के लिए आपको समझा रहा हूँ। यहाँ पर एडमिट कार्ड में यदि आपका फोटो रहेगा तो फोटो नहीं साटना है, यदि फोटो नहीं रहेगा तो फोटो साट करके और यहीं पर कॉलेज से साइन और मोहर लगवा करके तब लेकर के आइएगा। ध्यान रहे, एडमिट कार्ड पर आपका यहाँ पर फोटो रहना चाहिए और फोटो के नीचे कॉलेज का साइन और मोहर रहना चाहिए, नहीं तो वहां से फोटो यदि प्रिंटेड इस पर आता है तो यहाँ पर जो है कि आपके कॉलेज का साइन और मोहर रहना चाहिए। एडमिट कार्ड पर ये सारा डिटेल्स तो रहेगा ही, साथ में एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा। और देखिएगा तो ये जो ऑनर सब्जेक्ट है और एक जीएस पेपर है, सब्जेक्ट में सिर्फ इतना ही रहेगा आपका सब्जेक्ट जो भी आपका ऑनर्स है वो और आपका जीएस रहेगा। अब पेपर 5, पेपर 6, पेपर 7, पेपर 8 ऐसे करके जो है कि बिहार यूनिवर्सिटी एडमिट कार्ड नहीं जारी करती है, बस ऑनर्स सब्जेक्ट का नाम और जीएस का नाम। तो बाकी जो होगा कौन पेपर किस किस दिन है उसको देखने के लिए जो रूटीन वाली वीडियो बनी है वो देख लीजिएगा, उसके हिसाब से जाकर के आप लोग एग्जाम दीजिएगा। अभी देखिए कोनो कॉलेज अभी वेबसाइट पर एडमिट कार्ड चढ़ाई नहीं है, इसलिए मैं आपको नहीं दिखा पा रहा हूँ। एडमिट कार्ड एक आध जो है जो नेट पर चल रहा है वो तो खैर आप लोग आपने देखा ही होगा। तो बस क्या है कि बस एडमिट कार्ड जारी हो गई है, 20 तारीख के बाद या 20 से ही आप जा करके रिसीव कर सकते हैं। और एडमिट कार्ड रिसीव करने के लिए पार्ट 2 वाला एडमिट कार्ड, पार्ट 3 का एग्जामिनेशन फॉर्म का रसीद और एक फोटो लेकर के जाइएगा। रहा बात यहाँ पर कहा जा रहा है कि 58 जो है कि एग्जामिनेशन सेंटर बनाए गए हैं, तो जैसे ही एग्जामिनेशन सेंटर लिस्ट मेरे पास पहुंचती है या पहले आपके पास पहुंचती है तो मेरे नंबर पर भेज दीजिएगा, नहीं तो पहले मेरे पास पहुंच जाती है। देखिए छात्र छात्राओं के पास भी बहुत सारे सोर्सेस होते हैं, वहां से वह कलेक्ट कर लेते हैं। तो आपके पास पहले पहुंचा तो आप भेज दीजिएगा, मेरे पास पहले पहुंचा तो मैं वीडियो बना करके आपको बता दूंगा और व्हाट्सएप चैनल पर डाल दूंगा ताकि आप लोग देख पाए कि आपका सेंटर कहाँ है। तो तमाम स्टूडेंट एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, बाकी मैंने सारी चीजें आपको बता दी है। 20 से या उसके बाद से जाकर के आप लोग एडमिट कार्ड रिसीव कर लीजिएगा। डॉक्यूमेंट भी मैंने आपको बता दिया कौन कौन डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाना है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए।